आईटीआई पास के लिए निकली भर्तियां, बिना परीक्षा मिलेगी सरकारी नौकरी। बीईएल आईटीआई अप्रेंटिस वैकेंसी 2021। अगर आपने दसवीं कक्षा के बाद आईटीआई कोर्स की पढ़ाई की है तो आपके पास मौका है भारत सरकार की नौकरी पाने का। भारत सरकार की कंपनी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने आईटीआई अप्रेंटिस के पदों पर वैकेंसी निकाली है। खास बात यह है कि इस सरकारी नौकरी के लिए आपको कोई परीक्षा नहीं देनी होगी। इन ट्रेड्स में होगी भर्ती: electronics mechanic, fitter, electrician, machinist, turner, draughtsman, mechanic, electroplater, mechanic refrigeration and air conditioning, computer operator, programming assistant, welder. इन पदों पर पे स्केल प्रति माह दस हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये होगा। ये बेसिक पे है। इसके अलावा अन्य कई भत्तों के साथ पूरी सैलरी मिलेगी। किस ट्रेड में कितने पदों पर भर्तियां होंगी, इसकी जानकारी फिलहाल नहीं दी गई है। ज़रूरी योग्यताएं। इस नौकरी के लिए उम्मीदवारों का दसवीं के बाद वैकेंसी से संबंधित ट्रेड में आईटीआई पास होना ज़रूरी है। एनसीवीटी या एससीवीटी मान्यता प्राप्त संस्थान से आईटीआई कोर्स किया हो। आवेदन प्रक्रिया। आवेदन ऑनलाइन करना है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नोटिफिकेशन लिंक दे दिया गया है, आपको उस पर क्लिक करना है। इसमें आपको आवेदन फॉर्म मिलेगा, उसे डाउनलोड कर प्रिंट निकाल लें। इसे अच्छी तरह भरें और दसवीं व आईटीआई मार्कशीट, सर्टिफिकेट व अन्य सभी ज़रूरी दस्तावेजों के साथ यहाँ दिए गए पते पर भेज दें। पता है deputy manager, centre of learning and development, Bharat electronics limited, Jalahalli post, Bengaluru पाँच छः शून्य शून्य एक तीन। आपका आवेदन इस पते पर 30 जून 2021 से पहले पहुंच जाना चाहिए। आवेदन के लिए कोई फीस नहीं देनी होगी। चयन प्रक्रिया। बीईएल आईटीआई अप्रेंटिस के पदों पर नौकरी के लिए कोई परीक्षा नहीं होगी। आपके दसवीं व आईटीआई में प्राप्त अंकों के आधार पर चयन किया जाएगा।